ठीक है, तो एसी कंटेनिंग ओनली Inductor यानी pure inducting inductive circuit, only एक Inductor लगा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। यहाँ पर अपन alternating emf लगा रखा है, यहाँ पर सोर्स में अपन ने जिसकी वैल्यू क्या है, इंस्टेंटेनियस alternating emf की वैल्यू क्या है, E is equal to E zero sine omega t, ठीक है। तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कर लो, E is equal to E zero sine omega t, ठीक है। इस alternating emf की वजह से क्या होगा, इसमें करंट जाएगा, करंट फ्लो होगा सर्किट के अंदर। करंट फ्लो होगा तो Inductor के केस में क्या होता है कि Inductor के केस में क्या होगा, ठीक है, तो सोर्स अपने पास है E is equal to alternating EMF अपने लगाया, E is equal to E zero sine omega t, उससे क्या होगा, इस Inductor में क्या होगा, करंट फ्लो होगा। करंट फ्लो होने की वजह से Inductor जो होता है उसमें बैक ईएमएफ प्रोड्यूस होता है। थोड़ा सा अपन रिवाइज कर लेते हैं, रिवाइज ये कर लेते हैं कि जो फ्लक्स होता है फाई, वो प्रोपोर्शनल होता है करंट आई के, जो करंट जा रहा है इसके अंदर आई, उसके क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है ये। तो जैसे ही प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाएँगे तो यहाँ पर एल आ जाएगा, तो फाई इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, एल आई आ जाएगा, ठीक है। तो एल क्या है, ये अपना इंडक्टेंस है, ठीक है, जो Inductor लगा रखा है अपन ने उसका इंडक्टेंस है एल आई एल, ठीक है। अब हम जानते हैं फेराडेज लॉ से जो ई होता है, जिसको कि अपन यहाँ पर क्या ले रहे हैं, बैक ईएमएफ ले रहे हैं, बैक ईएमएफ, ठीक है, बैक ईएमएफ बोलेंगे अपन, ये बैक ईएमएफ है। तो ये क्या होता है, ई इज इक्वल टू होता है minus d phi by d t, ठीक है, E is equal to होता है minus d phi by d t, तो माइनस ये डी बाई डी टी आ जाएगा, फाई की वैल्यू यहाँ से रख दो आप तो एल आई आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आ जाएगा माइनस एल को बाहर ले लो D I by D T. तो जैसे ही इस Inductor में करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होने की वजह से क्या होगा, बैक ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। बैक ईएमएफ क्यों कहते हैं भाई, ये जो ईएमएफ है इसकी वजह से तो करंट देखो आप इस तरह से फ्लो हो रहा है, ये डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है। बैक ईएमएफ की जो डायरेक्शन होगी, बैक ईएमएफ की डायरेक्शन क्या होगी, इसके अपोजिट होगी, क्या होगी, इसके अपोजिट होगी इस तरीके से। जो बैक ईएमएफ है उसकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी। तो इस तरह से आप यहाँ पर you can find out the net EMF, ठीक है, net EMF in a in a circuit. ये जो सर्किट है अपने पास, इस सर्किट में जो नेट ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो नेट ईएमएफ प्रोड्यूस वो कितना हो जाएगा, एक तो ये जो हमारा लगा हुआ alternating emf ये ई, और ई माइनस ये जो बैक ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है उसमें करंट गया है Inductor में, उसकी वजह से जो बैक ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है वो आ जाएगा, ठीक है। तो ई की वैल्यू आप कर देंगे, ई इज इक्वल टू तो हो जाएगा E naught sine omega t, ठीक है, E zero sine omega t minus जो बैक ईएमएफ वो कितना हो गया L and D I by D T, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ से आगे क्या करेंगे आप, क्योंकि सर्किट में कोई रेजिस्टेंस नहीं है, ठीक है, इंडक्टिव सर्किट है, Inductor लगा हुआ है इसमें, so because there is no resistance, ठीक है, हम क्या करेंगे, because because there is there is no resistance in circuit, okay, because there is no resistance.
in circuit, तो उसकी वजह से क्या होगा, जो नेट ईएमएफ है, the net EMF will be equal to zero. जो नेट ईएमएफ होगा वो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो नेट ईएमएफ आप जीरो कर दो तो नेट ईएमएफ क्या होगा, E naught sine omega t, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा L D I by D T, so it will be equal to zero and you can write it di by dt is equal to E naught divide by L sin omega t, ठीक है। ये इक्वेशन आ जाएगी आपके पास di by dt is equal to E naught divide by L sin omega t। Now इसको हम सॉल्व करते हैं आगे और फाइंड आउट करते हैं instantaneous value of alternating current जो कि सर्किट पे फ्लो हो रहा है, ठीक है, उसकी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। देखो क्या इक्वेशन आती है। So di by dt, di by dt is equal to E naught divide by, देखो आप क्या इक्वेशन आ रही है अपने पास, ठीक है, E naught divide by क्या है, L है, ठीक है, so E naught divide by L and here sine omega t आ जाएगा। इंटीग्रेट कर देते हैं बोथ साइड, ठीक है, हम क्या करते हैं इंटीग्रेट करते हैं कि भाई इंटीग्रेट, इंटीग्रेट बोथ साइड्स, दोनों साइड्स को क्या करते हैं हम इंटीग्रेट कर देते हैं। इंटीग्रेट करोगे तो ये तो आई हो जाएगा आपका, ठीक है, ये E zero divide by L हो जाएगा और यहाँ इंटीग्रेशन आ जाएगा साइन ओमेगा टी, ठीक है, sine omega t and D T, ठीक है, sine omega t D T. अब देखो इंटीग्रेशन करना है आपको, तो इंटीग्रेशन करोगे तो बड़ा सिंपल है कि भाई कॉस थीटा जो होता है, कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन आप करते हैं तो वो आता है माइनस साइन थीटा, ठीक है, कॉस थीटा का जो डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा माइनस साइन थीटा, तो इसका आप जब इंटीग्रेशन करोगे साइन थीटा का तो क्या हो जाएगा माइनस कॉस थीटा, ठीक है, तो E naught divide by L यहाँ पर आ गया, इसका इंटीग्रेशन आया माइनस कॉस ओमेगा टी, ठीक है, और इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो टी का जो मल्टीपल है क्या है वो ओमेगा है, तो ओमेगा का क्या करोगे आप डिवाइड करोगे, ठीक है, so it will be equal to minus E naught divide by L omega, ठीक है, and it will be equal to cos omega t.
ओमेगा डिवाइड कर देंगे।
अब इसमें क्या करेंगे minus E naught divide by L omega और इसको कर देंगे हम साइन 90 डिग्री माइनस थीटा, ठीक है, साइन 90 डिग्री माइनस थीटा जो होता है वो होता है cos theta, sine 90 degree minus theta क्या होता है कॉस थीटा, तो इसकी जगह हमने कॉस ओमेगा टी की जगह क्या कर दिया sine pi by two minus minus omega t कर दिया, ठीक है। अब इस माइनस को अंदर ले लो तो ये आ जाएगा E zero divide by L omega और इक्वेशन आ जाएगी आपके यहाँ पर sine omega t minus pi by two, ठीक है।
हाँ सर।
So will get this equation I is equal to E zero divide by L omega sine omega t minus pi by two. Finally अपन इक्वेशन लिखते हैं कि भाई I is equal to I naught, ठीक है, sine omega t minus pi by two, this equation you will get. So give this equation equation number 2, ठीक है। अब कंपेयर करो तो पीक वैल्यू जो आएगी करंट की, peak value of.
Peak value of alternating current, ठीक है, ये आ जाएगी आपके पास I naught is equal to E naught divide by L omega, ठीक है।
E naught upon L W.
ये भी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, अभी लिख लेते हैं इसको, ये थर्ड इक्वेशन हमारे पास आ गई। Now you can see that we have the value of alternating EMF. Alternating EMF की वैल्यू क्या है, E is equal to E zero sine omega T, ठीक है। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी। अभी फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को कंपेयर करना है आपको, और फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को कंपेयर करके उससे क्या पता लगेगा आपको, देखो क्या पता लग रहा है इसमें, देखो आ, इसका फेज देखो कितना ओमेगा टी है, जो आपका alternating emf है उसका फेज कितना ओमेगा टी है, और जो alternating current है उसका फेज कितना omega t minus pi by two, omega t minus pi by two, ठीक है। माइनस पाई बाई टू है तो हम क्या कर, क्या लिख सकते हैं, that that alternating current is lags behind, lags behind by, by alternating, alternating EMF from angle, from angle के लो या फेस कर लो, from, from phase pi by two, ठीक है। यानी कि जो आपका alternating current है लेग्स बिहाइंड, आपका alternating current पीछे है, किससे, alternating emf से, कितना पीछे है, पाई बाई टू पीछे है, ठीक है। या फिर इसी में आप ये लिख सकते हो, यू कैन ऑल्सो राइट, और दोनों एस्पेक्ट आपको समझने हैं और दोनों को समझ के ही करो आप, तो किसी एक को रटो मत, ठीक है ना। यहाँ ये क्योंकि ये माइनस पाई बाई टू हो रहा है, इसका मतलब ये क्या है कि जो alternating emf है वो क्या है, पाई बाई टू से आगे है, या अपन ये कह सकते हैं कि alternating current जो है वो पाई बाई टू से पीछे है। समझ में आ रही है बात? We can also write that alternating, alternating EMF, ठीक है, alternating EMF is, alternating EMF is lead, lead by phase pi by two from alternating current, from alternating current.
हाँ सर।
तो हम ये कह सकते हैं कि alternating emf जो है वो पाई बाई टू से आगे है, पाई बाई टू फेस से या फेस एंगल से आगे है, किससे, करंट से। या हम ये कह सकते हैं करंट जो है वो पाई बाई टू से पीछे है, ठीक है। इन केस आपके पास क्या है, pure inductive circuit है, खाली इंडक्टर वहां पे लगा हुआ है। आई बात समझ में? ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? अब हम क्लियर है यहाँ तक?
हाँ सर।
तो अब हम देखते हैं कि भाई इसका ग्राफ कैसा बनेगा, जो कि पैटर्न सेम है वही हमने पीछे भी किया था सॉल्व। अब हम ग्राफ प्लॉट करके देखते हैं इसका। अब ग्राफ हमें प्लॉट करना है तो ग्राफ में वही एक्सिसेस बना लो दोनों आप, ये लिया आपने एक, एक ये ले लो, ठीक है। So on y axis we will take I and E, यहाँ पर ले लेते हैं अपन I and E Y axis पे, ठीक है। एक्स एक्सिस पे आप ले लो थीटा या फिर क्या ले लो ओमेगा टी ले लो, ठीक है। इक्वेशन क्या है आपके पास, E is equal to E naught sine omega t, जो कि अपनी फर्स्ट इक्वेशन है, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, E is equal to E naught sine theta, ठीक है। ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई, ठीक है। सेकेंड इक्वेशन है अपने पास I is equal to I naught sine omega t minus pi by two, ठीक है। और I can write I naught sine, ठीक है, ओमेगा, इसको कर लेते हैं अपन theta, so theta minus pi by two, ठीक है। ये हमारे पास हो गई second equation. And I naught will be how much, I naught is equal to E naught divide by L omega. I think इसको हमने दी थी थर्ड इक्वेशन ना, ये थर्ड इक्वेशन है हमारी, ये थर्ड इक्वेशन है। तो वापस से आपको क्लियर लिखे, आप वो तो खैर अपन फेसर डायग्राम बनाएंगे तब काम आएगा। अभी यहाँ देखो आप, इसमें भी वही जो पैटर्न था हमारा, यहाँ पर अपन ले लेंगे थीटा, ठीक है। थीटा के बाद इधर ले लेते हैं ई की वैल्यू और ये कर लेते हैं आई की वैल्यू, ठीक है। थीटा कितना कितना लोगे, थीटा पूरी एक साइकिल में कितना होगा, टू पाई हो जाएगा, टू पाई का आधा कर लो ये पाई हो जाएगा, इसका हाफ कर लो ये पाई बाई टू हो जाएगा, इसका हाफ कर लो ये बनेगा आपके पास थ्री पाई बाई टू, और यहाँ स्टार्टिंग में हमारे पास हो गया जीरो, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू आपको रखनी है जीरो, जीरो के बाद रखनी है pi by two, pi by two के बाद पुट करनी है पाई, पाई के बाद पुट करनी है थ्री पाई बाई टू, और थ्री पाई बाई टू के बाद पुट करनी है टू पाई, ठीक है। तो one by one value put करते जाओ। इसे फर्स्ट ऑफ ऑल ई के लिए रखो, तो ई के लिए जीरो रखो, साइन जीरो जीरो हो जाएगा, तो ई की वैल्यू कितना आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। सेकंड में पाई बाई टू रखोगे तो प्लस ई नॉट आ जाएगा, ठीक है। फिर पाई रखोगे तो ये जीरो आ जाएगा, फिर ये थ्री पाई बाई टू रखोगे तो माइनस ई नॉट आ जाएगा, और फिर जीरो आ जाएगा, ठीक है, फिर जीरो आ जाएगा। तो ये वैल्यूज मिल गई, इन वैल्यूज को मार्क कर लो सबसे पहले। अच्छा, इसमें ये भी मार्क कर लो कि ये peak value of alternating EMF plus side और माइनस साइड, ठीक है, और ये peak value of alternating current plus side and minus side, इस तरह से आप मार्क कर लो, ठीक है।
हाँ सर।
आप रखो जीरो रखो सबसे पहले तो जीरो हो गया, फिर प्लस ई नॉट कर दो तो ये प्लस ई नॉट ये आ गया, फिर ये जीरो आ जाएगा, फिर माइनस में ई नॉट कर दो, ये माइनस ई नॉट कर दो और ये प्लस कर दो वापस, ठीक है, यानी जीरो कर दो। अब इनको कनेक्ट कर लो तो ये कुछ इस तरह से आपका ग्राफ बन जाएगा। किसके लिए, alternating emf के लिए। ये alternating emf के लिए आपका ग्राफ बन गया, ये ई का ग्राफ, ठीक है, आ गया यहाँ तक समझ में, है ना। अभी अब पुट करते हैं अपन आई के लिए। आई के लिए सबसे पहले जीरो रखो यहाँ पे, तो जीरो रखो तो zero minus pi by two हो जाएगा, sine minus theta minus sine theta होता है तो माइनस बाहर आ जाएगा, और साइन पाई बाई टू क्या होता है, माइनस वन होता है। तो जो फर्स्ट वैल्यू आपको यहाँ से मिलने वाली है वो क्या मिलेगी, माइनस आई नॉट, क्लियर है? ठीक है, फिर आप रखोगे theta is equal to pi by two, तो pi by two minus pi by two zero हो जाएगा, साइन जीरो जीरो होता है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा आपके पास। फिर आप पाई रखोगे, pi minus pi by two plus का पाई बाई टू आ जाएगा, यानी प्लस का आई जीरो आ जाएगा। ठीक है, आगे का पैटर्न आपको समझ में आ ही रहा होगा। नेक्स्ट रख दो आप three pi by two, three pi by two रखोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा वापस से, है ना।
वापस जीरो आ जाएगा,
और जीरो के बाद यानी माइनस जीरो प्लस, फिर प्लस जीरो वापस क्या आएगा, या माइनस आ जाएगा, माइनस आएगा, पैटर्न ने पता लग जाएगा आपको इजीली।
फिर माइनस आएगा।
ठीक है, तो ये एंगल वाली फॉर्म में रखने से थोड़ा जल्दी कैलकुलेशन हो जाएगा, यानी बात तो दोनों ही इजी है, पर थोड़ी एंगल से थीटा से अंडरस्टैंडिंग थोड़ी अपना माइंडसेट ऐसा है, थोड़ा जल्दी सॉल्व हो जाएगा उससे। ठीक है, लग भी रहा होगा आपको वो कैंसिल वेंसिल करने की दिक्कत नहीं है यहाँ पे अब, है ना।
हाँ सर।
अच्छा अब है ना, हाँ तो अब वो टाइम सेव हो गया आपका, है ना।
हाँ वही मेन दिक्कत तो वही थी, बस थोड़ा सा टाइम लगता था।
अब देखो सबसे पहले आ रहा है माइनस आई नोट, तो माइनस आई नोट तो ये आ गया। फिर पाई बाई टू पे आ रहा है जीरो, तो ये जीरो आ गया। फिर पाई पे कितना है देखें, पाई पे प्लस का आई जीरो, तो पाई पे ही आ गया प्लस का आई जीरो। ठीक है, फिर थ्री पाई बाई टू पे जीरो है, तो ये जीरो कर दो, और लास्ट में यहाँ पर ये आ गए आप इस जगह। ठीक है, अब कनेक्ट करो, कनेक्ट करोगे तो ये आपका ग्राफ, ठीक है, ये आपके पास alternating current का ग्राफ बन गया, आएगा, बन गया, आया समझ में, क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना।
हाँ सर। नो सर।
ठीक है, अभी अपन, हाँ अब इसका अपन बनाते हैं फेजर डायग्राम। ठीक है, फेजर डायग्राम ड्रॉ करते हैं, फेजर डायग्राम देखो आप,
सर अपन ओमेगा एल को एक्सएल भी बोल सकते हैं ना?
वो अभी जस्ट ले रहा हूं मैं टॉपिक, अभी आगे अभी ले रहे हैं, वो भी समझाएंगे आपको। देखो आप, ठीक है, फेजर डायग्राम बनाते हैं, ये ओ कर लेते हैं, ये एक्स एक्सिस हो गई आपके पास और ये हो गई वाई एक्सिस। ठीक है, now again first of all see the value of E, जो ई है, ई की इक्वेशन क्या आ रही है अपने पास, E zero sine omega T आ रही है या ई जीरो साइन थीटा आ रही है। अगेन आई जीरो जो है पीक वैल्यू जो है alternating current की वो कम है peak value of alternating EMF से। ठीक है, तो इसका जो फेजर बनेगा, फेजर बनेगा किसका, ईएमएफ के लिए, वो कुछ इस तरीके का होगा। देखो आप ये बनाया जैसे आपने ये फेजर बनाया इस तरह से, ठीक है, और इसको आप कर दोगे ई नॉट, ये ई नॉट कर दिया, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये ओमेगा टी हो जाएगी। ठीक है, अब देखो इसका कंपोनेंट अगर मैं निकालूं यहाँ पर, ध्यान से देखना, ये कंपोनेंट मैं यहाँ पे निकालूंगा तो ये जो कंपोनेंट आएगा, ये कंपोनेंट क्या होगा, E is equal to, बोलो E is equal to क्या हो जाएगा, E naught sine omega T हो जाएगा।
E naught sine omega T.
क्लियर है बात, आ रही है बात समझ में? ठीक है, अभी नेक्स्ट हमें किसको बनाना है, करंट को बनाना है, और करंट इससे क्या है, पाई बाई टू पीछे चल रहा है, करंट इससे पाई बाई टू पीछे चल रहा है, तो इसको करंट को इससे पाई बाई टू पीछे करना है अपन को, ये करा पीछे।
ठीक है, अब ये करंट जो है इसको आई नोट लिखूंगा मैं, ये आई नोट कर दिया, ठीक है। अब इसका जब ये कंपोनेंट आएगा ना यहाँ पे, इसका जो कंपोनेंट आएगा इस एक्सिस पे, वो क्या आना चाहिए, I is equal to I naught, ठीक है, sine omega t minus pi by two, ये आएगा कंपोनेंट, ठीक है। और वो कब आएगा, जब ये जो वैल्यू होगी, ये वैल्यू कितनी होगी, omega t minus pi by two. आ रही है बात समझ में? तभी तो इसका ये साइन में कंपोनेंट आएगा ना, ठीक है, क्लियर है,
हाँ सर।
ठीक है। अब देखो एक ये तो बन गया इसका फेजर डायग्राम, ये फेजर डायग्राम बन गया इस केस का।
सर आपने ये 90 डिग्री का एंगल खींचा है ना, ओ ई नॉट से एल बनाया ना आपने?
कौन सा वाला, उससे कोई जैसे जैसे मैंने सिखाया है इसको स्टेप को फॉलो करना है आपको, बिल्कुल वीडियो देख लेना अच्छे से।
हाँ मतलब 90 डिग्री पीछे ही करा।
अब सारा कंफ्यूजन रखना ही नहीं है आपको, इसको इससे पाई बाय टू पीछे करना है, पीछे लेके आओ, पीछे उल्टा लेके आओ, ठीक है।
हाँ सर। हाँ सर।
पीछे लाके जहां भी इसको बनाया है, इसका जो कंपोनेंट है वहां पर ये sine omega t minus pi by two आना चाहिए था।
हाँ हाँ।
वो कब आएगा, जब ये एंगल कितने का है, omega t minus pi by two का। पहली बात, सारा कंफ्यूजन ही खत्म, ठीक है, सारा कंफ्यूजन खत्म, सोचना ही नहीं इधर उधर।
हाँ सर।
अब देखो, अब इसको जो समझने के हैं दो तरीके हैं, ठीक है। जैसे फेज डिफरेंस अगर मैं निकालूं, फेज डिफरेंस निकालें, अब फेज डिफरेंस हमेशा आप, मेरा सजेशन है फेज डिफरेंस आप निकालना किससे रेस्पेक्ट में, alternating emf से रेस्पेक्ट में हमेशा, ठीक है। बाकी समझो हर तरफ से, पर मेरा सजेशन है हमेशा जो फेज डिफरेंस निकालो किससे रेस्पेक्ट में निकालना, alternating emf से। देखो alternating emf का फेज कितना है यहाँ पे, ओमेगा टी है, ओमेगा टी है ना, ठीक है। तो इसका, इसका इसका हाँ ओमेगा टी और माइनस माइनस, अब इसका रखो आप, इसका कितना ओमेगा टी और ये प्लस पाई बाई टू हो जाएगा, ये ओमेगा टी से ओमेगा टी कट गया और प्लस का पाई बाई टू आ गया।
हाँ सर, तो वो omega t minus pi by two हो जाएगा।
अब ये प्लस का पाई बाई टू क्या बता रहा है, प्लस का पाई फेज डिफरेंस किसके रेस्पेक्ट में निकाला था आपने, alternating emf के, तो प्लस का पाई बाई टू आपको ये बता रहा है कि alternating emf जो है वो करंट से कितना आगे है, कितना आगे, पाई बाई टू आ गए, पाई बाई टू फेज से आ गए और phase difference plus pi by two है।
हाँ सर। sir ये माइनस के है ना अपन ने, omega t minus pi by two, तो माइनस माइनस प्लस हो गया।
हाँ माइनस क्या है, हाँ कर, बिल्कुल, और बिल्कुल इस पर स्टिक रहना, इधर उधर की कोई भी बुक्स हो और इससे डेविएट हो रहा हो तो डेविएट मत होना, ठीक है।
अच्छा ब्रैकेट लगा।
आपको क्या करना है, जो alternating emf है उसी से ही देखना है फेज डिफरेंस, ठीक है।
हाँ सर।
अब आया फेजर डायग्राम, कोई कंफ्यूजन नहीं है, क्लियर है मामला एकदम, ठीक है।
नो सर।
चलो अब इस
सर जब वो कैप करंट वाला जब कहते हैं ना कैपेसिटर है या क्या कहते हैं उसे, तो उसके अंदर फिर माइनस पाई बाई टू होगा है ना, इस हिसाब से।
वो आने दो उसको, जब आने, आने दो आप, आने, आने दो, आने दो, देखेंगे अपन, आने दो उसको भी, इसके बाद आएगा, ठीक है। अभी यहाँ समझो, यहाँ क्लियर है मामला, ये आ रहा है समझ में, ठीक है, ठीक है।
हाँ सर।
चलो अब आगे चलते हैं, इसका जो लास्ट है इसमें इस, आ, जो ये सर्किट अपन पढ़ रहे हैं, ठीक है।
तो देखो आपके पास जो पीक वैल्यू आई है आई नॉट की यहाँ पर, that I naught is equal to how much, E naught divide by L omega, ठीक है। अगर इसको आप ओमिक जो रिलेशन होता है अपना ओमिक रिलेशन, यानी जो ओम का लो पड़ा होगा आपने, ओम के लो में क्या होता है, ओम के लो में आप V is equal to I R रखते हो, ठीक है। तो I is equal to क्या होता है, V divide by R होता है, ठीक है।
हाँ सर।
यानी ये जो ईएमएफ है, ईएमएफ के नीचे की जो वैल्यू है ये किसको रिप्रेजेंट करती है, रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करती है।
आर होता है।
किसको रिप्रेजेंट करती है, रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करती है। तो आप इन दोनों को जब कंपेयर करोगे तो कंपेयर करके आप ये आपको मिलेगा इंडक्टिव जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, क्या मिलेगा आपको, inductive resistance, ठीक है। ये जो inductive resistance है इसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन एक्स एल से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जैसे जो जैसे रेजिस्टेंस जब लगा होता है सर्किट के अंदर तो रेजिस्टेंस का जो काम होता है वही काम यहाँ पर जब इंडक्टर लगा हुआ है तो वो किसका है, inductive resistance का है। और inductive resistance जो होता है एक्सएल, एक्सएल को आपने कंपेयर करा तो एक्सएल का क्या आ जाएगा आपका formula, XL is equal to L omega. तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इंडक्टिव सर्किट जो है उसमें inductive resistance जो है उसका फॉर्मूला क्या होता है, XL is equal to L omega होता है। आया समझ में, ठीक है। यहाँ पर ओमेगा जो है, ओमेगा को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो टू पाई एफ से, एफ होता है frequency, so I can write XL is equal to L and into हो जाएगा टू पाई एफ।
हाँ सर।
आ रहा है यहाँ तक समझ में? तो अगर A.C. circuit है, फॉर A.C. circuit, तो A.C. circuit के लिए क्या होता है, for A.C. circuit, A.C. circuit के लिए एक्सएल जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है एफ के। क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है एफ के, ठीक है। XL is proportional to F. पर अगर डीसी सर्किट है, for DC circuit, DC circuit के केस में क्या होता है, डीसी सर्किट के केस में एफ जो होता है वो जीरो होता है। एफ जीरो होने की वजह से जो एक्सएल होगा वो भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। So for A.C. circuit XL, XL is proportional to F, क्योंकि वो तो वेरी नहीं कर रहा, सीधी लाइन होती है डीसी के अंदर तो, ठीक है ना।
हाँ सर।
तो डीसी में एफ क्या होता है, जीरो होता है, तो एक्सएल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और A.C. circuit के अंदर एक्सएल जो है वो प्रोपोर्शनल टू एफ होता है। So if I plot a graph between XL and F, यानी जो inductive resistance है, inductive resistance का फ्रीक्वेंसी के साथ अगर अपन ग्राफ बनाए तो ये एक्सएल हो जाएगा यहाँ पर आपका, यहाँ फ्रीक्वेंसी ले लेंगे, आप देख रहे हैं क्या है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो क्या होगा, स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी आपको इस तरीके से, ठीक है। So this is about the inductive resistance and it is all about the pure inductive circuit. Pure inductive circuit है जिसमें कि ओनली इंडक्टर लगा हुआ है, तो उसके केस में सबसे पहले तो जो alternating current है उसकी equation I is equal to I naught sine omega t minus pi by two आएगी, जो हमें ये बताएगी कि जो alternating current है वो पाई बाई टू से पीछे है alternating emf से, ठीक है। फिर आपको ये ग्राफ प्लॉट करना है आई ई का ओमेगा टी या थीटा के साथ में, उसके बाद फेसर डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए, और फिर एट लास्ट आपको पता होना चाहिए inductive resistance का फॉर्मूला क्या होता है, देन कैसे डिपेंड करता है वो फ्रीक्वेंसी पर, ठीक है। आया समझ में?